Good morning dear students. इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी ध्यान दें, आप लोगों को लेसन 12 आज रीड करना है, ठीक। और इसी के साथ इसका अर्थ भी थोड़ा सा समझ लीजिएगा, क्योंकि पोएम है, पोएम लर्न करना रहता है और वर्ड मीनिंग आपको ध्यान देनी रहती है, ठीक है। तो हम संक्षिप्त में इसका अर्थ बताएंगे और इसको रीड करवाएंगे, इसके पोएट का नाम जान लेंगे। सबसे पहले हम लोग लेसन समझते हैं कि है क्या। The nightingale and the glow worm. Nightingale मतलब क्या होती है? कोयल जिसको बोलते हैं, एक पक्षी है। और the glow worm मतलब जानते हैं, रात्रि को जुगनू जिसको बोल-, बोलते हैं, जो जब उड़ता है तो उसकी लाइट क्या होती है, चमकती है, वो रात को दिखाई देता है। एक प्रकार का वार्म है, मतलब कीड़ा है, ठीक। और इसके बाद हम लोग देखिए थोड़ा सा पोएम पढ़ते हैं, रीड करते हैं, उसके बाद फिर इसका अर्थ समझते हैं, वर्ड मीनिंग जानते हैं। देखिए, a nightingale that all day long had cheered the village with his song, nor yet at or his note suspended, nor yet when eventide was ended, began to feel as well he might, then keep demands of appetite. When looking eagerly around, he spied far off upon the ground a something shining in the dark, and knew the glowworm by his speak. So stopping down from hawthorn top, he thought to put him in his crop. The worm, aware of his intent, harangued him thus right eloquent. Did you admire my lamp? Quoth he, as much as I your minstrels, you would adore to do me wrong, as much as I to spoil your song, for it was the self same powers divine, though you to sing and me to shine. Okay, that you with music, I with light, might beautiful and cheer the night. The song, the songer heard his short oration, and warbling out his approbation, released him as my story tells, and found a super somewhere else.
तो ये देखिए आपका यहाँ पर पोएम लिखा गया है। यहाँ पर देखिए कुछ वर्ड मीनिंग हम आप लोगों को बताएंगे, थोड़ा सा अर्थ समझिएगा, पहले पोएम के बारे में आप लोग सोच लीजिए। देखिए हमने बताया कि ग्लो वार्म है क्या, एक कीड़ा है, ठीक, और नाइट एंगल क्या है, एक पक्षी है। अब आप लोग जानते भी हैं कि पक्षी खाते क्या हैं, आपको पता है वो कीड़ों को पकड़ते हैं। यहाँ पर आप यह कह सकते हैं कि जो नाइट एंगल है ना, वो कूकती है तो लोगों को खुशी आती है, आनंद आता है, आया समझ में। लेकिन जब रात को जुगनू चमकता है ना बीच बीच में बरसात के समय में, वो भी अपने में क्या होता है, सुंदर लगता है। तो मान लीजिए अब चिड़िया भूखी थी और उसने अपना शिकार पकड़ लिया, किसको, ग्लोवार्म को। तो ग्लोवार्म क्या करता है, उससे बात करता है, कहता है देखो तुम्हारी आवाज़ को लोग पसंद करते हैं लेकिन मेरी लाइट को पसंद करते हैं। तुम लोगों को गा करके खुश करती हो, हम लोगों को प्रकाश दे करके खुश करते हैं, इसलिए इस दुनिया में तुम्हारी और हमारी वैल्यू क्या है, बराबर की है, ठीक। लेकिन अब दिन भर भूखी थी कोयल बेचारी, वो उसका मतलब क्या था, शाम अंतिम भोजन था, अगर उसे छोड़ देती तो फिर क्या थी, भूखी रह जाती। तो एक पोएट की इमेजिनेशन है, how he imagine तो seeing this situation when a nightingale, ठीक है, कैच अप अ ग्लोवार्म। तब देखिए यहाँ पर हम लोग अर्थ को समझते हैं। यहाँ पर देखिए, a nightingale that all day long, एक जो कोयल है पूरे दिन, had cheered the village with his song. Cheered मतलब प्रसन्न करना, खुश करना, मतलब अपने गांव से गांव वालों को दिन भर खुश रखती है, ठीक। Nor yet are his note suspended. Note मतलब संगीत होता है। Nor yet at are his note suspended मतलब फिर भी उसका जो गीत संगीत है वो रुकता नहीं है। Nor yet when in eventide was ended, eventide मतलब शाम तक, और फिर भी वह शाम तक क्या नहीं होता, रुकता नहीं है। Began to feel as well as as well he might, begin to feel महसूस करना शुरू करती है, एज वेल ही माइट, जितना कि वह कर सकती है, began to feel as well he might the key the keen demand of appetite. अब देखिए जब दिन भर बोलेगी तो उसे उत्सुकता हो जाती है, उसे बहुत क्या लग जाती है, भूख लग जाती है। एप्टाइट मतलब पेट में जो भूख लगती है ना, पेट ऐंठता है जब भूख लगती है तो उसी को हम एप्टाइट बोलते हैं, पेट की पीड़ा बोलते हैं। When looking eagerly around, जब वह उत्सुकता से, ईगरली मतलब क्यूरियासिटी से चारों तरफ देखती है, ही spied far off, he spied far off upon the ground, तो वो दूर जमीन पर देखती है, a something shining in the dark, देखती है कि कुछ चीज अंधेरे में क्या कर रहा है, चमक रहा है। And knew the glow worm by his speak, और वो जान जाती है the glow worm कि वो क्या है, ग्लो वार्म है, मतलब एक कीड़ा है जिसे हम जुगनू बोलते हैं, बाय his speak, ठीक, अपनी आवाज से। So stopping down, stooping down from hawthorn top, hawthorn जो एक पेड़ का नाम है, उसकी ऊंचाई से वो नीचे की तरफ उड़ करके जाती है, मतलब ही लिखा है जाता है कह सकते हैं इसको। आगे लिखा है so he thought to put him in his crop, वो सोचता है कि उसे वह कहां पर पकड़ ले, अपने थैले में रख ले, मतलब अपने चोंच में रख ले। The worm aware of his intent, और जो कीड़ा था ना, कौन सा, ग्लोइंग वार्म, वो उसकी इच्छा से अवेयर था, मतलब वो जानता था। Harangued him thus, harangued him thus right eloquent, और वह पूरी तरह से उससे क्या निकलता है, बच निकलता है। Did you admire my lamp, अब देखिए क्या कहता है, उसके सामने प्रश्न रखता है, क्या तुम मेरी, मेरा जो लैंप है उसकी प्रशंसा करते हो? कोट ही मतलब उसने ऐसा कहा, उस प्रश्न किया, कोट का मतलब क्वेश्चन किया। As much as you minstrels, जितना अधिक की मैं तुम्हारे किसको, मतलब गा रहे हो, मतलब अपने गीत की, मतलब मैं जो तुम्हारे गीत की प्रशंसा करती, करता हूं, क्या तुम उतना मेरे लाइट की प्रशंसा करते हो?
You would adore to do me wrong, you would adore to do me wrong, तुम तो मुझे मेरे साथ मतलब क्या करने वाले हो, गलत समझते हो। As much as I to spoil your song, जितना अधिक मैं तुम्हारे गीतों को स्पॉइल कर सकता हूँ, नष्ट कर सकता हूँ, far was the self same power divine, उतना ही मतलब क्या है, जो दैवीय शक्ति है, ईश्वर की शक्ति है, उसको। दो यू टू सिंग, यद्यपि तुम क्या करते हो, गाते हो, एंड मी टू शाइन, और मैं क्या करता हूँ, चमकता हूँ। That you with music I with light, तुम संगीत देते हो और मैं प्रकाश देता हूँ, तो दोनों मिला करके संगीत प्रकाश मिला करके क्या बन गया, आपका डीजे तैयार हो जाता है ना। Might beautiful and cheer the night, might beautiful and cheer the night, कह रहा है सुंदर बनो और रात्र को खुशहाल करो। The songster heard his short oration, मतलब जो सांगेस्टर्स हैं, गाने वाले हैं, उसका जो भाषण है उसको सुने, मतलब उसका भाषण सुने। And warbling out his approbation, और जो इसकी इच्छा है उसको क्या कर देती है, तोड़ देती है। Released him as my story tells, और उसे छोड़ देती है जैसा कि मेरी कहानी बताती है। And found a supper somewhere else, और जाओ कहीं दूसरी जगह पर अपना शाम का आखिरी भोजन ढूंढ लो। अब देखो कहानी कितनी है, पोएट क्या क्या सोचता है, सोचता है ना। उसने देखा एक चिड़िया को और उसने एक कीड़ा पकड़ लिया, और कीड़ा पकड़ने के बाद उसने क्या किया, उसको खा लिया। खाने के बाद फिर क्या किया, खा नहीं लिया, उसको पकड़ नहीं लिया। तो अब पोएट कुछ दिमाग में सोच गया कि इसके लिए कुछ हम लिख दें, तो उसने क्या लिख दिया, एक कविता लिख दिया। और अब आप लोग क्या करेंगे, परेशान होइए, पढ़िए, लर्न करिए, वर्ड मीनिंग नोट करिए, आया समझ कि नहीं? और एट लाइन पोएम को अपनी कॉपी में नोट करके हार्ड वर्ड नोट कर लीजिएगा। Okay, thank you for this class.